दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको नहीं पता कि आप अपने फ़ोन पे का क्यूआर कोड कैसे शेयर कर सकते हैं किसी को भी, तो मैं आज के इस वीडियो में आपको क्यूआर कोड शेयर करना बताऊंगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, काफ़ी लोगों को पता नहीं होता है कि हम फ़ोन पे पे जो हमारा क्यूआर कोड है उसको कैसे चेक कर सकते हैं, कहाँ पर है वो या हमें कहाँ से मिलेगा, फिर हम उसको कैसे आगे शेयर करेंगे। तो दोस्तों आपने अपनी फ़ोन पे की ऐप ओपन कर लेनी है। जब आप फ़ोनपे की ऐप ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पे प्रोफाइल वाले बटन पे क्लिक करना है। लेफ्ट साइड में आप देखेंगे ऊपर स्क्रीन पे आपने लेफ्ट साइड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। स्क्रॉल डाउन करके आपने नीचे आना है। यहाँ पे आप देखेंगे क्यू आर कोड्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आपने क्यू आर कोड्स वाले बटन पे क्लिक करना है। जब आप क्यू आर कोड्स वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका क्यू आर कोड आपको शो हो जाएगा इस प्रकार से। तो दोस्तों अब आप इसको डायरेक्टली यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं या आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपको दिए गए होंगे। आप डाउनलोड करके इसको फिर शेयर कर सकते हैं या डायरेक्टली आप यहाँ से इसको शेयर कर सकते हैं। तो मैं आपको यहीं से डायरेक्टली शेयर करके दिखाऊंगा। आपने शेयर वाले बटन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको अपना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यानी व्हाट्सअप, Facebook, Instagram, मेल के थ्रू जैसे भी शेयर करना चाहते हैं जिसको भी आपने उसको ऐप को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं व्हाट्सअप के थ्रू शेयर करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आपने उस कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर लेना है जिसको भी आप ये क्यूआर कोड शेयर करना चाहते हैं। उसके बाद आपने इंटर वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये क्यूआर कोड है, मैंने सेंड कर दिया। इस तरीके से मैं अपना क्यूआर कोड को सेंड कर चुका हूँ। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने अपने क्यूआर कोड को शेयर कर देना है। तो दोस्तों ये सिंपल सा प्रोसेस था जिससे कि आपने अपने क्यूआर कोड को शेयर कर देना है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।